जय हिंद मेरे प्यारे साथियों CISF ASI LDCE exam success में आप लोग सभी को मोस्ट welcome. आज हम करेंगे रीजनिंग का क्वेश्चन और ये रीजनिंग का प्रैक्टिस सेट टू है, जिसका क्वेश्चन आएगा आपका जो नंबर सिस्टम से, जो नंबर सॉरी number series से। इसमें क्या है, रीजनिंग का हमने पहले एक प्रैक्टिस सेट किए थे number series से और ये हमारा दूसरा प्रैक्टिस सीरीज है। और इसके बाद क्या करेंगे, हम इसको छोड़ के चला जाएंगे अल्फ़ाबेटी में, क्योंकि अल्फ़ाबेटिकल जो सीरीज है उसको भी आपको कुछ क्वेश्चन कराएंगे और प्रैक्टिस सेट का थ्रू कराएंगे। तो चलिए आज को आ, आज का जो हमारा क्वेश्चन है इस क्वेश्चन में बढ़ते हैं। और आप लोगों को क्वेश्चन में बढ़ने से पहले आप लोगों का एक रिक्वेस्ट है मेरा कि आप जो मेरा ये CISF ASI LDC जो हमारा एक चैनल है, इस चैनल को पक्का सब्सक्राइब कर दीजिए और साथ साथ में आप वीडियो आपको अच्छा लगा तो आप इसको पक्का लाइक करिए और आपको दोस्तों को भी बताइए कि CISF ASI LDC exam success जो है ये चैनल बिल्कुल फ्री है, आपका ये एग्जाम तक पूरा फ्री रहेगा। ठीक है, तो चलिए हम लोग क्वेश्चन करते हैं, क्वेश्चन में बढ़ जाते हैं। देखिए ये है फर्स्ट क्वेश्चन। जैसे क्वेश्चन में क्या निर्देश दिया हुआ है, ये निर्देश में आपको निर्देश में इतना ही बता, बताया जा रहा है कि इसमें क्या है, जो ये श्रृंखला दिया हुआ है इसमें एक श्रृंखला मिसिंग है, उस श्रृंखला को पूरा करना है नीचे का जो ऑप्शन दिया हुआ ऑप्शन से। तो कौन सा आपका होगा ये सबसे पहले आपको देखना है। तो आपको जैसे हम बेसिक क्लास में बताए थे और जो फास्ट वाला जो प्रैक्टिस सेट किए थे उस प्रैक्टिस सेट में भी हम बताए थे कि क्या होता है, कभी भी सीरीज डिक्रीज या इंक्रीज ये चीज़ को ध्यान में रखना पड़ता है। जैसे आपको ध्यान रखना है कि डिक्रीज हो रहा है या इंक्रीज हो रहा है। तो ये देखिए ये क्वेश्चन पूरा अलग है, तो इस क्वेश्चन को करने का तरीका भी आपको अलग होना चाहिए। देखिए ये क्वेश्चन में क्या हो रहा है, हम लोग जितना भी क्वेश्चन किए जो क्वेश्चन मार्क पीछे तरफ रहता है, मगर इसमें क्या क्वेश्चन मार्क देखिए सामने तरफ है। तो ये करना है आपको उल्टा है, क्योंकि हमने पहले क्या करते थे, पहले ऐसे सामने से करते हुए लास्ट जा रहा है, मगर इसमें क्या करना है आपको पीछे से करते हुए आना है। तो पीछे से हम लोग करते हुए आएंगे तो एक चीज आप देखिए, पीछे से आपको क्या हो रहा है कि इंक्रीज होते हुए आ रहा है, इधर जो आ रहा है इंक्रीज हो रहा है। तो इसका मतलब देखिए ये क्या हो रहा है, ज़्यादा तो बहुत ज़्यादा इंक्रीज नहीं हो रहा है, धीरे धीरे इंक्रीज हो रहा है। इसका मतलब हम लोगों को देखना है कैसे इंक्रीज हो रहा है। तो देखिए जैसे इसमें क्या है, पहले दो से दस गया, तो इसमें आप पहले दो से पाँच का गुना कर देंगे तो दस बन जाएगा। उसके बाद देखिए दस से चालीस बना, तो दस से चालीस बनने के लिए आपको क्या करना है, चार से दस का गुना कर देंगे तो आपका चालीस बन जाएगा। तो हम एक, एक चीज क्या देख रहे हैं कि पाँच के बाद चार हो गया, इसका मतलब क्या हुआ कि एक एक संख्या डिक्रीज होते हुए गुना करते हुए जाना है। तो उसके बाद क्या करना है, जब आपको चार से एक सौ बीस करना है तो आपको पता है कि चालीस से एक सौ बीस करना है तो आपको पता है कि तीन से गुना कर देंगे चालीस को तो एक सौ बीस हो जाएगा। तो अभी हमारा आसान हो जाएगा कि एक सौ बीस के साथ क्या गुना करना है, क्योंकि डिक्रीज करते हुए आ रहा है तो दो का गुना करना है। तो हम एक सौ बीस से जैसे दो का गुना करेंगे तो हमारा कितना आ जाएगा, जैसे हम चलिए एक सौ बीस से जब हम जैसे दो का गुना करेंगे तो हमारा आंसर आ जाएगा दो सौ चालीस। अभी आप देखिए जो यहाँ पे चार ऑप्शन दिया हुआ है, इसमें क्या 240 आंसर आपका है। देखिए इसमें एक नंबर जो ऑप्शन है, जो ए ऑप्शन है 240 है, तो आपका ऑप्शन है आपका, आपका जो आंसर है वो लेके चला जाएगा। तो चलिए आपका ऑप्शन है, आपका आंसर हो जाएगा। अभी हम चलते हैं दूसरा क्वेश्चन में। देखिए दूसरा क्वेश्चन क्या बोले, दूसरा क्वेश्चन में दिया हुआ है एक दस उन्नीस अट्ठाईस सैंतीस और फोर्टी सिक्स, इसमें क्या हो, उसके बाद आपका क्वेश्चन मार्क है। तो आपको ये करना है कि कैसे इस क्वेश्चन को किया जाएगा। देखिए इसमें भी इंक्रीज हो रहा है, मगर कैसे इंक्रीज हो रहा है आप थोड़ा सा ध्यान से देखेंगे तो देखिए एक से जैसे दस बना है तो हमारा एक, एक के, एक, एक के साथ नौ प्लस कर देंगे तो दस बन जाता है। सेम दस से उन्नीस बनता है नौ प्लस करने से, उन्नीस से अट्ठाईस बनता है फिर से नौ प्लस कर, करने से। मगर हमको ये चीज़ पता लग रहा है कि इसमें क्या हो रहा है, सभी में नौ नौ करके प्लस हो रहा है, जो हमारा नौ नौ प्लस हो रहा है। तो आपको ज़्यादा कुछ देखने का जरूरत नहीं है, आप फोर्टी सिक्स के साथ नौ प्लस कर दीजिए, मतलब नाइन आपको प्लस कर देने से आपको कितना होता है आंसर, उस चीज़ को देख लीजिए, आपका आंसर चला जाता है फिफ्टी फाइव में। क्या आपका ऑप्शन में फिफ्टी फाइव आंसर है? देखिए आपका ऑप्शन में जो ऑप्शन सी आपका आंसर है, तो इसमें आपको ज़्यादा सोचने का जरूरत नहीं, आप एग्जाम में इसको आसान से कर सकते हैं। चलिए आप हम चलते हैं अभी तीसरा नंबर क्वेश्चन में। देखिए तीसरा नंबर क्वेश्चन में क्या है, तीसरा नंबर क्वेश्चन में इसमें भी डिक्रीज हो रहा है और लास्ट में आपको क्या है, क्वेश्चन मार्क दिया हुआ है। तो आपको इसमें करना है कि कैसे किया जाएगा। सबसे पहले आप देखिए, कभी भी क्वेश्चन को आप देखेंगे, जैसे एक स्टूडेंट का ओरिएंट मतलब स्टूडेंट, स्टूडेंट का मतलब तरफ तरह आप सोचेंगे तो आपको पहले देखिए इसमें क्या हो रहा है। आप करके देख लीजिए कि आठ के साथ हम प्लस पाँच, प्लस पाँच कर देंगे तो हमारा तेरह होता है, कि तेरह के साथ अठारह में कितना करना पड़ रहा है। देखिए आप तेरह से अठारह करेंगे तो आपका छः कर रहा है। तो आपको ये चीज़ पता लग गया कि जब आठ से तेरह कर रहा है तो हमारा पाँच प्लस हो रहा है, मगर तेरह से जब जा रहा है तब हमारा छः हो रहा है। इसमें देखिए पाँच हो गया, इसमें छः हो गया, इसका मतलब इंक्रीज होते जा रहा है। तो देखिए इसमें क्या अट्ठाईस और तेईस में क्या सात का प्लस हो रहा है, आपको पता है अट्ठाईस और सत्ताईस इसमें सात का प्लस नहीं होता है, इसमें पाँच का ही होता है, आपको पाँच का ही होता है। इसका मतलब ये क्या हो रहा है, देखिए एक सीरीज चल रहा है, फिर से आपका इसका मतलब पहले पाँच हो रहा है उसके बाद छः प्लस हो रहा है। तो इसमें अभी जैसे आपका आठ, जैसे अट्ठाईस से तेईस गया तो पाँच का गया, तो अठारह से तेईस का पाँच का गया, तो तेईस से अट्ठाईस का देखिए कितना गैप है, इसमें देखिए आपका पाँच का आ गया। तो इसमें और आपको सोचने का जरूरत नहीं है, आपको इसमें क्या कर देना है, सॉरी मैं गलत बोला हूँ, अठारह से इसका करेंगे पाँच का और तेरह से अठारह करेंगे तो पाँच का, ये पाँच का हो गया। मतलब इसमें एक चीज़ दिखा देखने में आ रहा है कि सभी में पाँच पाँच करके इंक्रीज होते जा रहा है। तो आपको भी क्या करना है, अट्ठाईस से आप प्लस पाँच कर दीजिए तो आपका कितना हो जाएगा, अट्ठाईस से जब आप जैसे पाँच करेंगे तो थर्टी थ्री आपका आंसर हो जाएगा। तो थर्टी थ्री इसमें देखिए ऑप्शन सी आपका आंसर हो जाएगा। इसमें क्या हो रहा है कि हर चीज में जैसे आठ प्लस पाँच हो जाता है तेरह, अठारह प्लस तेरह प्लस पाँच हो जाता है अठारह, सेम आप देखिए अठारह प्लस पाँच हो जाता है तेईस, तेईस प्लस पाँच हो जाता है अट्ठाईस और अट्ठाईस प्लस पाँच हो जाता है तैंतीस। हर एक चीज़ में पाँच पाँच का प्लस हो रहा है। चलिए इसमें ये क्वेश्चन हो गया। अभी हम चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में। देखिए नेक्स्ट में क्या है, जो तीन चार नंबर जो हमारा क्वेश्चन है, इसमें चार नंबर क्वेश्चन आपको बोले हैं कि देखिए इसमें भी क्या हो रहा है, धीरे धीरे इंक्रीज हो रहा है। तो आपको इस चीज़ को ध्यान रखना है कि आपका इंक्रीज हो रहा है। तो इसमें देखिए आपको आसान से समझ में आ रहा है कि दो से चार बन रहा है, चार से छः, छः से आठ, आठ से दस। इसका मतलब क्या है, हर एक चीज़ में दो दो का प्लस हो रहा है। तो इस चीज़ को आप आराम से कर सकते हैं। दस के साथ आप जैसे प्लस टू कर देंगे तो आपका हो जाता है बारह। क्या आपका बारह ऑप्शन में है? देखिए इसमें बारह ऑप्शन में है, जो बारह ऑप्शन में है आपका दो नंबर ऑप्शन हो गया, जो बी ऑप्शन है बारह है, तो आपका बारह ऑप्शन जो है आपका आंसर लेके चला जाएगा। चलिए अभी उसके बाद हम पांचवा नंबर क्वेश्चन में चलते हैं। देखिए पांचवा नंबर क्वेश्चन क्या है, ये थोड़ा समझने वाली क्वेश्चन है, क्योंकि इसमें क्या हो रहा है, इसमें डबल सीरीज काम कर रहा है। तो इस चीज को आपको ध्यान से देखना है। देखिए सबसे पहले हम देख रहे हैं कि ये डिक्रीज होते हुए जा रहा है, तो कितना डिक्रीज हो रहा है इस चीज को आपको देखना है। सबसे पहले देखिए जैसे आपने, चलिए थोड़ा क्वेश्चन को, इस क्वेश्चन को थोड़ा बड़ा कर लेते हैं। देखिए ये क्या हो रहा है, डिक्रीज होते हुए जा रहा है। तो आपको सबसे पहले क्या करना है, देखिए आपको इस चीज को ध्यान रखना है कि आपका जो डिक्रीज हो रहा है तो कितना डिक्रीज होते हुए जा रहा है। तो इसमें देखिए आपका जो डिक्रीज हो रहा है, जैसे आप 136 से 55 माइनस कर देंगे तो आप देखेंगे इसमें 81, 81 आपका डिक्रीज हो रहा है। फिर से 55 से आप 28 में चला जाइए, इसमें देखिए आपका कितना डिक्रीज हो रहा है। आप देखिए इसमें, इसमें आपका 27 का डिक्रीज हो रहा है। 28 से जब से आप अट्ठाईस से जैसे आप 19 में चला जाएंगे, देखिए इसमें 9 का डिक्रीज हो रहा है। इसमें 19 से 16 में जैसे जाएंगे तो आपको पता चल रहा है कि 3 का डिक्रीज हो रहा है। तो आपको एक चीज पता लग रहा है कि इसमें, इसमें आपको जैसे अभी आपको एक चीज समझ में आ रहा है कि देखिए जैसे यहाँ से हम जाएंगे तो यहाँ पे 3 का गुना कर देंगे, यहाँ भी क्या हो रहा है 9 से 3 का गुना करने से 27 आ रहा है। जैसे 3 से 3 का गुना करने से 9 आता है, उसे 9 से 3 का गुना करने से 27 आता है, और 27 से 3 का गुना करने से आपका 81 आता है। तो हमको ये चीज समझ में आ रहा है कि इसमें जो हमारा जो माइनस करने के बाद जो संख्या आ रहा है उससे तीन तीन गुना कर देने से अगले वाला संख्या आ रहा है। तो हम क्या करेंगे, इस संख्या को, इस संख्या को हमने जैसे ये संख्या जो है, इस संख्या को हम जैसे यहाँ से इसका डिफरेंस, जैसे इसका डिफरेंस एक मानेंगे और इससे तीन का गुना कर देंगे तो हमारा क्या, क्या होता है, इधर तीन आ रहा है। तो हम क्या करना है, जैसे इसमें देखिए इसमें डिफरेंस एक का होना चाहिए, अर्थात सोलह से एक माइनस करने से हमारा आता है पंद्रह। तो हमारा पंद्रह, देखिए ऑप्शन में पंद्रह है क्या, देखिए ऑप्शन ए आपका पंद्रह है। तो आप शायद इस चीज को समझ पाए होंगे। इसमें क्या हो रहा है, डबल डिफरेंस का हो रहा है। आपको समझ में नहीं आने से वीडियो को दोबारा देखिए, आपको समझ में आ जाएगा। चलिए हम आगे बढ़ते हैं, समय को बर्बाद करते ना हुए। तो अभी देखिए ये छह नंबर क्वेश्चन है, ये छह नंबर क्वेश्चन को आपको थोड़ा देखना है। ये देखिए छह नंबर क्वेश्चन है, छह नंबर क्वेश्चन क्या बोला है देखिए, इसमें भी आपको क्या हो रहा है देखिए, आप डिक्रीज होते इंक्रीज होते हुए जा रहे हैं संख्या, तो आपको देखना है इंक्रीज, जैसे आपको हम बेसिक बेसिक में बताए थे इंक्रीज होने से क्या क्या करना है, तो आपको दोबारा बताने का जरूरत नहीं है। चलिए इसमें देखिए एक चीज देखिए, सबसे पहले क्या हो रहा है, दो से छह बन रहा है, तो दो से छह बनने से प्लस चार हो रहा है, छह से बारह बनने के लिए प्लस छः हो रहा है, और छः से बारह से बीस बनने के लिए आठ हो रहा है। इसमें हमको एक चीज समझ में आ रहा है कि इसमें हर एक संख्या जैसे इंक्रीज होते जा रहा है तो दो दो का इंक्रीज होते जा रहा है। तो देखिए इसमें आपका बीस और इसमें दस का हो रहा है, और तीस और फोर्टी टू में आपका बारह का हो रहा है, तो अभी आपका चौदह होना चाहिए। तो आपको इस चीज को सीधा पता चल रहा है कि फोर्टी टू के साथ आप चौदह प्लस कर देने से आपका आंसर आ जाना चाहिए, अर्थात फिफ्टी सिक्स आपका आंसर हो जाएगा। कि चौदह और फोर्टी टू का करेंगे तो आप फिफ्टी सिक्स आपका आंसर आ जाएगा। तो चलिए अभी क्वेश्चन हम लोग सात नंबर क्वेश्चन में चलते हैं। सात नंबर क्वेश्चन में देखते हैं क्या क्वेश्चन है। सात नंबर क्वेश्चन के लिए हम लोग चलिए, ये देखिए सात नंबर क्वेश्चन। सात नंबर क्वेश्चन में क्या बोले देखिए, सात नंबर क्वेश्चन क्या है, ये सात नंबर क्वेश्चन। सात नंबर क्वेश्चन आपको बोले है कि पहले जीरो, उसके बाद दो, उसके बाद छः, उसके बाद बारह, बीस, तीस और फोर्टी टू हो रहा है। इसमें भी देखिए आपको एक चीज पता चल रहा है कि आप सबसे पहले इसमें प्लस दो कर दीजिए जीरो के साथ, उसके बाद दो के साथ छः बनाने के लिए चार का कर दीजिए, उसके बाद छः से बारह करने के लिए छः का कर दीजिए। इसमें भी आपको पता चल रहा है कि प्लस बारह से बीस करना है तो आठ, इसका मतलब हर एक संख्या के साथ ये डिक्रीज होते हुए जा रहा है। तो आपका इसमें बारह हो गया, बीस और बीस और तीस में दस हो गया, तीस और फोर्टी टू में आपका बारह का हो गया। तो अभी आपका फोर्टी, अभी क्या हो रहा है, फोर्टी टू के साथ चौदह का होना चाहिए, तो चौदह का होने से कितना आ रहा है, इसमें भी फिफ्टी सिक्स आपका आंसर हो जाएगा। देखिए आपका ऑप्शन डी फिफ्टी सिक्स है तो ये आपका आंसर हो जाएगा। इसमें क्या हो रहा है, हर एक संख्या जैसे आगे इंक्रीज होते हुए जा रहा है तो आप हर एक चीज में प्लस टू होते हुए जा रहा है। तो ये क्वेश्चन आप आराम से कर सकते हैं। चलिए सातवां क्वेश्चन हो गया, अभी आठवां क्वेश्चन में चलते हैं। हमारा आठवां क्वेश्चन देखिए क्या, आठवां जो क्वेश्चन है इसमें भी देखिए क्या हो रहा है, इसमें थोड़ा अलग है, हटके है। इसमें एक में यह इधर पांच है तो इधर तीन है, मतलब पहले इंक्रीज है उसके बाद डिक्रीज है। इसका मतलब ऐसा एक नहीं लग रहा है कि जैसे दो सीरीज काम कर रहा है। देखिए जैसे पांच से ये छह करेंगे तो प्लस वन हो गया, छह से सात करेंगे तो प्लस वन हो गया, तो इधर भी आपका प्लस वन करेंगे तो आपका आठ होना चाहिए, क्योंकि देखिए इसमें भी वही हो रहा है, तीन से ये माइनस हो रहा है, इधर मतलब माइनस, इधर भी माइनस हो रहा है, तो हमारा आंसर आठ के साथ चला जाना चाहिए। देखिए ऑप्शन डी आपका आंसर होगा। चलिए ये आपका हो गया ऑप्शन डी। अभी आपका आठ नंबर क्वेश्चन भी हो गया। अभी नौ नंबर क्वेश्चन में देखिए, नौ नंबर क्वेश्चन क्या है।
नौ नंबर क्वेश्चन करने से पहले आप एक बार बड़ी से इसको देख लीजिए, इसमें भी आपको पता चल जाएगा। देखिए इसमें क्या है, इसमें भी आपको पता चल रहा है कि धीरे धीरे इंक्रीज हो रहा है, और धीरे धीरे इंक्रीज होने का मतलब होता है प्लस। तो देखिए इसमें प्लस का काम कर रहा है कि पहले एक से तीन का करेंगे तो दो का हो रहा है, दो प्लस कर देने से एक से तीन बनता है, तीन से सात बनने के लिए प्लस फोर होता है, सात से चौदह बनने के लिए आपका प्लस छः होता है, और तेरह से इक्कीस बनने के लिए आपका आठ प्लस होता है। तो अभी आपका प्लस जैसे इसमें देखिए हर एक में दो का इंक्रीज होते जा रहा है, तो इसमें आठ और दो दस, दस इक्कीस से आपका दस का प्लस कर देंगे तो आपका थर्टी वन आंसर होना चाहिए। क्या इसमें थर्टी वन है? देखिए ऑप्शन डी आपका थर्टी वन है, तो ये आंसर लेके चला जाएगा। तो ये नौवा नौवा क्वेश्चन भी हो गया। अभी दसवां क्वेश्चन में हम चलते हैं। देखिए दसवां क्वेश्चन हम क्या, क्या बोला, और ये हमारा अंतिम क्वेश्चन है, ये हमारा दसवां क्वेश्चन है, ये हमारा अंतिम क्वेश्चन है। तो चलिए इस अंतिम क्वेश्चन को करते हैं। देखिए इसमें क्या बोले हैं, इसमें आपको बोले हैं कि पाँच नौ पंद्रह तेईस तैंतीस और पैंतालीस दिया हुआ है और इसमें क्वेश्चन मार्क है, तो इसमें क्या होगा आपको देखना है और ये चारों ऑप्शन में से आपको करना है। तो इसमें देखिए आपको इस चीज को ध्यान से देखेंगे तो आपको पता चल जाएगा कि जैसे हम पाँच से नौ करते हैं तो प्लस चार का ऐड कर देते हैं, नौ से पच्चीस करते हैं तो हम लोग प्लस छः का करते हैं, पच्चीस के तेईस करेंगे तो उसमें हम लोग आठ का करते हैं। तो इसका मतलब ये क्या हो रहा है, इंक्रीज होते हुए जा रहा है। और लास्ट में हमको पता लग रहा है कि ये जो तैंतीस और पैंतालीस का बीच में हमारा कितना डिफरेंस हो रहा है, क्योंकि हर चीज में दो दो का इंक्रीज होते हुए जा रहा है। तो देखिए इसमें हमारा हो रहा है, लास्ट में हमारा हो रहा है बारह का हो रहा है। तो हमारा क्या है, पैंतालीस से हमको चौदह का प्लस कर देने से हमारा क्या आंसर आ जाना चाहिए। तो पैंतालीस से चौदह का आंसर मतलब जैसे प्लस कर देंगे तो आंसर आपका आ जाएगा फिफ्टी नाइन। क्या फिफ्टी नाइन है? देखिए ऑप्शन सी आपका फिफ्टी नाइन है, तो ऑप्शन सी आपका आंसर लेके चला जाएगा। चलिए ये सब क्वेश्चन आप लोगों को कराया प्रैक्टिस सेट के लिए। ये क्वेश्चन करने से पहले आप लोगों का रिक्वेस्ट है, आप लोग क्या कि आप लोग यही सेम इसका पीडीएफ पाना चाहते हैं तो हमारा TELEGRAM GROUP जो सेम नाम का है, CISF ASI LDC का जो नाम पे, ये देखिए जो ये सेम नाम पे है, CISF ASI LDCE Exam Success बोल के जो हमारा TELEGRAM CHANNEL है, उस चैनल, चैनल में जाके आप इसमें क्या करिए, उसमें ऐड हो जाइए और आपका इसका पीडीएफ दे दिया जाएगा। तो पीडीएफ को आप पहले प्रैक्टिस करिए, आप क्वेश्चन नहीं कर पाने से आप हमारा वीडियो सॉल्यूशन को देखिए। तो वो पहले आप प्रैक्टिस सेट करेंगे और उसके बाद वीडियो सॉल्यूशन देखेंगे तो आपका प्रिपरेशन बहुत अच्छा हो जाएगा। चलिए आज ये एक रीजनिंग का सेट आया और इसके साथ में और एक हम लेके आ रहा है आर्टिकल। आर्टिकल का एक हम लोग बारे में आपको समझाएंगे नेक्स्ट वीडियो में, क्योंकि आर्टिकल क्या होता है, क्योंकि हम लोग जैसे फिल इन द ब्लैंक्स हमारा ASI LDC में पूछते हैं तो उसमें क्या होता है, आर्टिकल का बहुत बड़ा रोल रहता है। तो हमारा नेक्स्ट क्लास होगा आर्टिकल का, आप लोग बिल्कुल देखिएगा, मत भूलिए उसको देखने के लिए, क्योंकि आपका कुछ सीखने के लिए वो क्लास महत्वपूर्ण है। चलिए हमारा क्लास को अच्छा लगा तो आप पक्का इसको लाइक कर दीजिए और सब्सक्राइब कर दीजिए और आपका दोस्त को बताइए कि ये फ्री में एडुकेशन दिया जा रहा है। जय हिंद।